तो आज कौन है नया? चार लोग नए हैं, बाकी सब पुराने हैं। पुराने हो गए, दो दिन पुराने पुराने होते हैं। तो हमने कल क्या देखा था? आप किस क्लास में? Twelfth pass out. आप किस क्लास में हैं? Second year. आप किसमें हैं? आप ठीक है, ठीक है। ट्वेल्थ में सब्जेक्ट क्या थे आपका? क्या था सब्जेक्ट ट्वेल्थ में? नहीं, आप तो ग्रेजुएशन कर रही हो आप। आपका क्या था? पीसीएम। इसके बाद क्या करेंगे? ना ना, डिग्री। आप पीसीएम था ना, आप बीएससी करेंगे। पीसीएम वाले बीएससी करेंगे। वेरी गुड, ये सबसे अच्छा है। ठीक है, ये एलीट लोग हैं। <laughs> सबसे अच्छा होता है बीटेक। इंजीनियर जो होते हैं ना, दुनिया चलाते हैं। हम लोग हिस्ट्री देख रहे हैं। हिस्ट्री पढ़ी है कभी? ठीक है, हिस्ट्री में क्या पढ़ते हैं अपन? छोड़ दो। हिस्ट्री में हम आ जाइए, चेंजेस को पढ़ते हैं। हिस्ट्री का मतलब ये नहीं है कि हम वो पढ़ेंगे जो बीत गया। बीत गया तो सब कुछ बीत गया, क्या उसको पढ़ेंगे? आपको मुझको पढ़ेंगे? मुझको तो नहीं पढ़ेंगे, आपको पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको तो बनानी है ना हिस्ट्री। तो जो बीत गया है उसको हिस्ट्री में नहीं पढ़ते। हिस्ट्री में हम पढ़ते हैं जो इम्पॉर्टेंट चेंजेस हुए हैं, और दूसरा हम पढ़ते हैं उन चेंजेस के लिए जो फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं उनको पढ़ते हैं। अकबर का पैदा होना इंपॉर्टेंट है क्या? अकबर का, मुगल एम्परर अकबर का पैदा होना इंपॉर्टेंट है क्या? नहीं है ना। लेकिन जब उसने जजिया को अबॉलिश किया वो इंपॉर्टेंट है। जजिया is a religious tax. Aurangzeb का पैदा होना इंपॉर्टेंट है क्या? उसने जब जजिया को रीइम्पोज किया वो इंपॉर्टेंट है। यानी कि हिस्ट्री में पहले के ज़माने में या आज से पहले जो कुछ इंपॉर्टेंट हुआ है, जिसने इतिहास या समय की धारा को बदला है, उसको पढ़ा जाता है। तो कोशिश करिएगा हिस्ट्री में नामों के पीछे, डेट्स के पीछे, इंसिडेंसेस के पीछे नहीं भागना। कॉन्सेप्ट, हम कॉन्सेप्ट की बात करेंगे। अब आप लोग दो दिन लेट हैं तो मैं आपको नहीं समझा पाऊंगा कि सब्जेक्ट क्या है, सॉरी सिलेबस क्या है। पता कर लिया? Very good. हम लोग हिस्ट्री में इस वक्त इंडस वैली, अच्छा ये बताओ कि ये जो आवाज़ आती है मेरी क्लास में आती है, सबकी क्लास में आती है? सबकी में आती है?
रोहित जी क्या करवा रहे? अच्छा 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 अच्छा, मेरे में कम करना पड़ेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कर रहे थे, ये टॉपिक हमारा चल रहा है। ध्यान रखना, बोर्ड पर जो भी लिखा जाए और आपको लगे कि आपको नहीं आता, आपके काम का है, वैसे सब कुछ काम का ही होगा, <clears throat> आपको तुरंत कॉपी पे लिखना है, ठीक है। तो ध्यान रखना, हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कर रहे हैं और ये आपके सिलेबस का फर्स्ट टॉपिक है और इसका टाइम फ्रेम है 2500 बीसी से लेकर 1750 बीसी। कितने साल? हाउ मेनी ईयर्स? बीटा की नाक बचाएगा। <laughs> कितने साल है ये सिविलाइजेशन, कितने साल तक चली थी बताओ? 750, मैथ्स पीसीएम, ठीक है। लेकिन इसमें ध्यान रखना, कल एक बात मैंने बताई थी कि टेक्नोलॉजिकली इस सिविलाइजेशन को हम रखते हैं ब्रॉन्ज एज में। मैं थोड़ा रिवाइज करवा देता हूं। अगर आप इसकी टेक्नोलॉजिकल एज पकड़ें तो ये कब आती है, ये कब रखा जाएगा इसको? ब्रॉन्ज एज में। ब्रॉन्ज एज का क्या मतलब है? ठीक है भाई, अगर यहाँ पर हम ये कहते हैं कि इस सिविलाइजेशन को ब्रॉन्ज एज का बोलेंगे, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो सबसे बेस्टम बेस्ट टेक्नोलॉजी है वो क्या है? ब्रॉन्ज। इसका मतलब क्या है कि इसके अलावा, ब्रॉन्ज के अलावा इन लोगों के पास में कॉपर की नॉलेज होगी क्या? ब्रॉन्ज तो बनता ही उससे, टिन भी होगा, और एक दो मेटल्स हैं जो हमारे पास रेडिली अवेलेबल हो जाते हैं। रेडिली अवेलेबल का मतलब ये है कि आप ऐसे ही सैर पे निकल जाओ पहाड़ों में, जंगलों में, तो ऐसे ही आपको सोना पड़ा हुआ मिल जाएगा, जाना नहीं, ठीक है, क्योंकि वो क्या है? नोबल मेटल। वो अपने प्योरेस्ट फॉर्म में नेचर में ऐसे ही मिल जाता है रॉक्स में। तो ध्यान रखना कि यहां पर गोल्ड भी है, सिल्वर भी है। यहां पर अगर आयरन होता तो इसको हम बोलते हैं आयरन एज, क्योंकि अगर हम यूटिलिटी की बात करें, यूटिलिटी उपयोगिता की बात करें, तो यहां पर लोहा ज्यादा यूटिलिटी वाला है इन रिस्पेक्ट ऑफ ब्रॉन्ज। जैसे हमको पेड़ काटना है और उसके लिए हमें एक्स या कुल्हाड़ी बनानी है, तो किसकी बनाएंगे? ब्रॉन्ज की नहीं बनाएंगे, सॉफ्ट होता है विद रिस्पेक्ट टू आयरन। दूसरी बात, इस टाइम पर सोना है, गो, गोल्ड है यहां पर, तो इसको हमने गोल्ड एज क्यों नहीं कहा, गोल्डन एज क्यों नहीं कहा?
अपने अपने घरों से एक एक तोला लेके आना कल। <laughs> है ना, यूटिलिटी वाइज कोई यूज नहीं है। आप सोने का इस्तेमाल कोई टूल बनाने में, कोई मशीन बनाने में, कोई हैवी इक्विपमेंट बनाने में नहीं कर सकते, वो सॉफ्ट मेटल है। तो इस कंटेक्स्ट में ध्यान रखना कि टूल मेकिंग में, टूल मेकिंग में हम लोहे का इस्तेमाल करते हैं या ब्रॉन्ज का इस्तेमाल करते हैं, ना कि सोने का या सिल्वर का, ठीक है। इसलिए इसको हम क्या नहीं बोलेंगे, गोल्ड एज, सॉरी हाँ गोल्ड एज नहीं बोलेंगे इसको, ठीक है। नहीं समझ नहीं आ रहा। मोस्टली अग्रीड, हिस्ट्री में मैं तो था नहीं, तो आप ऐसे रखिएगा इसको, अगर कभी भी डिबेट हो जाए, डिबेट में कभी भी जीता नहीं जाता। क्या फोकस करते हैं डिबेट में हम लोग? डिबेट को खत्म करने में फोकस करते हैं। हमने अपनी बात रखी, अपने अपनी बात रखी, अब क्या करें, कॉमन प्लेस, ये कॉमन ग्राउंड देखा जाए। कॉमन ग्राउंड क्या है कि अलग-अलग सोर्सेज में अलग-अलग डेट्स लिखी हैं, तो क्या करें कि वाइडली एक्सेप्टेड डेट ये है। हिस्ट्री है ये, केमिस्ट्री और फिजिक्स नहीं है कि जो चीज़ है बस वहीं पर है। वाटर हंड्रेड पर ही बॉयल होगा, ये नहीं कर सकते हम हिस्ट्री के अंदर, है ना। तो ऐसे ध्यान रखना। और एज के हिसाब से क्या रखेंगे, ब्रॉन्ज एज, ठीक है। इसके बाद में हमने क्या देखा था इसमें, इंडस वैली सिविलाइजेशन में इसके फीचर्स की बात की थी क्या? तो हमने एक बात बताई थी कि यहाँ पर ये सिविलाइजेशन जो है एक अर्बन सिविलाइजेशन है। कैसी है? अर्बन सिविलाइजेशन होना अचीवमेंट है क्या? क्यों नहीं? मेरा एक सवाल है, आप मेरे सवाल का जवाब दे रही हो कि आपके दिमाग में कुछ और सवाल आ रहा है? Are you answering the question? नहीं, मैं ये पूछ रहा हूं कि अर्बन सिविलाइजेशन होना अचीवमेंट है क्या? कैसे? नहीं, इसको आप इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से आंसर करो।
अर्बन सिविलाइजेशन का मतलब ये होता है कि मैं अपना खाना पैदा नहीं कर रहा, but still I am eating because someone else is producing for me. Agriculture is producing surplus enough to provide the surplus to the urban people. And the urban people are engaged in such activities which are able to generate su-, uh, so much resources that they can buy the food from the market. तो इकोनॉमी में सरप्लस होना जरूरी है। तो ध्यान रखिएगा, शहर एग्जिस्टेंस में तब आ पाएँगे जब आपके पास में क्या होगा, बिना सरप्लस के शहर नहीं हो सकते। देखो टेक्नोलॉजी तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल या टेक्नोलॉजी आने से पहले भी एग्रीकल्चर के पास सरप्लस था, ऐसी बात नहीं है। और ब्रॉन्ज से बहुत ज़्यादा खेती होती है क्या? आपको खेती करने में ब्रॉन्ज के टूल्स लगेंगे? और इनके पास कौन सी रिमार्केबल टेक्नोलॉजी है बताओ जरा। हाँ, तो प्लानिंग का टेक्नोलॉजी से कोई रिलेशन है क्या? आप टेक्नोलॉजी की बात कर रही हो ना, तो मुझे ये बताओ कि आप ब्रॉन्ज से कौन से कुल्हाड़ी बना लोगी, कौन से, अ, फरो बना लोगी या कौन सा म-, ट्रैक्टर बना लोगी कि वो आपकी खेती में काम आएगा? अभी छोड़ दो, तब पीछे की बात कर रहे हैं। यानी कि technology is not a precursor for urban culture. यानी कि जो एग्रेरियन टूल्स हैं वो बहुत बेसिक हैं, वो लकड़ी के हैं, वो स्टोन के हैं। बस ये हुआ है कि उन्होंने आसपास का जो लैंड है, फर्टाइल लैंड है, और जो रिवर से आने वाला वाटर है, इरिगेशन जो फैसिलिटीज है, उनको इस तरीके से मैनिपुलेट कर लिया है कि they are able to generate surplus. तो टेक्नोलॉजिकली इनके पास बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। ये बेचारे ब्रॉन्ज पर थे कब? ये बेचारे ब्रॉन्ज पर थे कब? 2500 बीसी में। और ये बेचारे ब्रॉन्ज पर ही रहे लगभग कितने सालों तक? 750 इयर्स तक। और शायद इस वजह से ये खत्म भी हो गए। इनको कहाँ आना था? आयरन पे, आयरन से स्टील पे, स्टील से इंटरनेट के ऊपर। हम क्यों सरवाइव कर रहे हैं? क्योंकि हम अपग्रेड कर रहे हैं। ये लोग अपग्रेड नहीं कर पाए थे। तो ये ध्यान रखिएगा कि जो अर्बन कल्चर है या अर्बनाइजेशन हो रहा है, उसकी वजह है आपका क्या? सरप्लस। तो टेक्नोलॉजी पे बहुत ज्यादा फोकस मत करिएगा।
सरप्लस तब आता है जब आप अपने पास रिसोर्सेज को अच्छे से इस्तेमाल करते हैं, एफिशिएंटली इस्तेमाल करते हैं और उससे कुछ एक्स्ट्रा जनरेट कर लेते हैं। तो उसके लिए टेक्नोलॉजी एज सच बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। आपके पास टेक्नोलॉजी है, बहुत अच्छी है, हाँ है ना, क्यों नहीं है, आप मार्स पे जा रहे हो, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान का जो एरिया जो ग्रीन रेवोल्यूशन से अफेक्ट हुआ था, इन्फ्लुएंस हुआ था, वहां पर एक कैंसर ट्रेन चलती है, क्योंकि इन्होंने जिस तरीके से पेस्टिसाइड्स और जिस तरीके से केमिकल फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल किया, उसकी वजह से वहाँ के फूड क्रॉप्स को जिसने भी खाया आसपास की रीजन में, वहाँ पर जो क्या कहते हैं प्रेवलेंस ऑफ कैंसर है बहुत हाई है, और उनके ट्रीटमेंट के लिए वो लोग फ्री में ट्रेन चलाते हैं। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। टेक्नोलॉजी तो है, कैंसर नहीं रोक पाया, ठीक है, खैर वो पर्सपेक्टिव अलग है, लेकिन ध्यान रखना कि यहाँ पर जो अर्बन सिविलाइजेशन है उसको एक्सप्लेन कैसे करेंगे, ना कि टेक्नोलॉजी से। टेक्नोलॉजी इंपॉर्टेंट है और ये एक रिवोल्यूशनरी एस्पेक्ट हो सकता है, लेकिन इस सिविलाइजेशन में सरप्लस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना कि अर्बन सिविलाइजेशन था, और इसमें हमने एक बात और लिखी थी कि this is the first urbanisation of India. इसका मतलब क्लियर है क्या? फर्स्ट का मतलब क्या है कि इससे पहले इस देश में, इस देश के इतिहास में कभी urban centres were not there ना। दूसरा पॉइंट क्या था? प्लानिंग। प्लानिंग था कि डिवीजन था? पहले डिवाइड करेंगे। ध्यान रखना कि ये जो आईवीसी के टाउन्स हैं वहां पर they were divided into two parts, division of two, division of towns कौन कौन से थे, ठीक है। ध्यान रखना आईवीसी में जितने भी शहर हैं वो जनरली दो पार्ट्स में डिवाइडेड हैं। अच्छा एक बात क्लियर कर देता हूं, इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमको जो साइट्स मिली हैं वो कितनी है? फिफ्टीन हंड्रेड, पंद्रह सौ, लेकिन उनमें से हार्डली इलेवन या ट्वेल्व वो अर्बन सेंटर्स हैं। समझ पा रहे हैं? पंद्रह सौ, फिफ्टीन हंड्रेड साइट्स में से केवल ग्यारह या बारह, ग्यारह बारह क्यों बोल रहे हैं कि कुछ हिस्टोरियंस कहते हैं कि ये अर्बन सेंटर है, कुछ कहते हैं ये नहीं है, हम नहीं मान रहे, तो फिर हम ग्यारह बारह कर लेते हैं, ऑलमोस्ट डजन। तो ध्यान रखना कि पंद्रह सौ साइट्स में से सिर्फ ग्यारह या बारह जो साइट्स है वो अर्बन सेटलमेंट्स हैं, और इनमें से ज्यादातर में नौ या दस में हमको कोई भी सिटी कितने पार्ट्स में डिवाइडेड मिलेगी? दो। इनके नाम देख लेना, इसका क्या नाम है?
इसका नाम है सिटाडल, फोर्ट भी कह सकते हो आप, और दूसरा है लोअर टाउन। सिटाडल में कौन रहेगा? किंग और, ठीक है, तो आप ऐसे कह सकते हैं कि यहाँ पर रहते हैं रूलिंग क्लास। ध्यान रखना कि आईवीसी में अब दीदी ने कह दिया किंग और दीदी ने कह दिया priest, they were not the ruling class of this civilization. समझ पा रहे हैं क्या? ये कहने का बेसिस क्या है? लॉजिक, लॉजिक आपने तो फैक्ट ही बता दिया। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि आईवीसी में रूलर्स नहीं थे, सॉरी मोनार्की नहीं थी, किंग्स नहीं थे, ये हम, हम, ये हम क्यों कह रहे हैं? उसका क्या मतलब है? किंग होगा तो किंग बनाएगा अपने फोर्ट या पैलेसेस, इंटरेस्ट नहीं होगा। जैसे एग्जाम्पल है हमारे पास कि आईवीसी के कंटेम्प्रेरी में दो सिविलाइजेशंस और हैं, एक है मेसोपोटामिया और एक है इजिप्शियन सिविलाइजेशन। वहाँ पर इजिप्शियन सिविलाइजेशन में किंग्स होते थे, तो हमको क्या मिलता है वहाँ पर? पिरामिड्स, मॉन्यूमेंट्स, प्लांट सिटीज नहीं मिलती। और मेसोपोटामिया में आपको मिलेंगे प्रीस्ट किंग्स, पुरोहित, ब्राह्मण या कोई पुजारी है जो एक रूलर की तरह बिहेव कर रहा है, वहाँ पर भी हमको प्लांट सिटीज नहीं मिलती। यानी कि प्लांट सिटीज वो बनाएँगे जिनको सिटीज से मतलब है, और सिटी से मतलब किसको होता है? मर्केंटाइल क्लास को। आप इस देश का प्रधानमंत्री बनाना अंबानी को, अडानी को, वो कभी मंदिर की बात नहीं करेगा, इन्वेस्टमेंट की बात करेगा। भले ही हो सकता है देश को खा जाए, अलग बात है, देश को बेच दे या लोन पे ले दे, कुछ भी कर दे, लेकिन कभी वो मंदिर और कास्ट की बात नहीं करेगा। समझ पा रहे हैं? तो रफली दिमाग में रखना कि यहाँ पर जो रूलिंग क्लास है वो आगे हम लोग देखेंगे वो मर्केंटाइल क्लास है, और जो लोअर टाउन है इसमें कौन रहेगा? कॉमन पीपल, मैंगो पीपल, आम आदमी, ठीक है, कॉमन पीपल। क्लियर है? ध्यान रखना आईवीसी के जो टाउन्स है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक जो थोड़ा सा ऊंचाई पर है, माउंट के ऊपर है, टीले के ऊपर है, उसको बोलते हैं हम लोग सिटाडेल। माउंट पर क्यों है?
तो क्या हुआ? हाँ, तो रिवर साइड नहीं कहना, ऐसे मेंस इंटरव्यू में आपसे पूछ लें कि ये ऐसा क्यों था, तो आप ये नहीं कहना नदी किनारे थे, सो हाँ आप कहो to protect the citadel from flooding as the cities were located in river valleys. वो नदी घाटियों में लोकेटेड थे और इस देश की जो क्लाइमेट है वो क्या है, मॉनसून क्लाइमेट है, और यहाँ पर एनुअल फ्लडिंग जो है वो एक फीचर है, वो रिकरेंट फीचर है, वो होता रहता है, वो हर साल बाढ़ आनी है, आपको बचाना है। तो इस तरीके से आंसर दीजिएगा। तो यहाँ पर टीले पर, माउंट पर ये बनाते थे किसको, सिटाडेल को, ठीक है। उसके अलावा ये जो लोअर टाउन रहेगा, सॉरी ये जो टाउन रहेगा, इसको प्रोटेक्ट किया जाता था बाय सम प्रोटेक्टिव वॉल, इसको बोलते हैं फोर्टिफिकेशन। कभी चेतकपुरी से गए अचलेश्वर की तरफ? नहीं गए, अब चले जाना। तो ध्यान रखना, जब भी आप किसी सेटलमेंट के आसपास, जब भी आप किसी सेटलमेंट के आसपास ऊंची ऊंची दीवारों को देखेंगे जिसका पर्पस होगा to provide protection to the people living inside the city, that wall is known as protective wall and this process is known as fortification. Fortification करना क्यों है? कौन बाहर वाले? फॉरेस्ट पीपल। वो देखिए मूवी बाहुबली, वो काले काले से थे, कौन सी लैंग्वेज बोलते थे अपने को याद भी नहीं है शायद, कुछ तो बोलते थे। तो ऐसे लोग अटैक नहीं करेंगे आपके ऊपर, क्योंकि आपने क्या किया, आपने अपने सिटीज में आसपास के रूरल एरिया से टैक्स के नाम पर वेल्थ को एक्यूमुलेट किया और उसको लूटने के लिए वो लोग आप पे हमला करेंगे। आप भी तो करते हो, क्यों मधुमक्खी के छत्ते पे हमला नहीं करते? हनी कंज्यूम नहीं करते आप लोग? बेचारी मधुमक्खियों का छ-, पूरी मेहनत खा जाते हो आप, शर्म भी नहीं आती? ठीक है, तो ध्यान रखना कि जो शहर हैं वो एक्यूमुलेट करेंगे वेल्थ को और उनको, उन पे अटैक करेंगे कौन? आप फॉरेस्ट पीपल अटैक क्यों नहीं करते? हम पे ए के फोर्टी सेवन है। <laughs> ठीक है, तो ये ध्यान रखना, डिवीजन ऑफ टाउन और फोर्टिफिकेशन तीसरा पॉइंट है। फोर्थ पॉइंट है आपका टाउन प्लानिंग। इसका क्या मतलब है?
Grid based town planning और on the pattern of chess board. ये लोग क्या करते थे, ये लोग एक शहर बनाएँगे, कैसा, रेक्टेंगुलर और स्क्वायर, और उसके बीच में से दो मेजर रोड्स एक दूसरे को इंटेक्स, इंटरसेक्ट करते हुए west to east and north से साउथ रन करेंगी। ठीक है, इसमें अच्छा ध्यान रखना 90 डिग्री बनाना यहाँ पर, और 90 डिग्री को देखकर समझ जाना कि these people had the knowledge of geometry. Angle वेंगल कहाँ से आएँगे, ज्योमेट्री की नॉलेज इनके पास में थी। इनकी रोड स्ट्रेट होती थी, और स्ट्रेट होने का फायदा क्या होता है, हवा चलेगी तो वो अपने आप साफ भी हो जाएगी। तो ये ध्यान रखना कि इन्होंने क्या किया है, ये चार ब्लॉक्स बनाए हैं। क्या बनाए हैं, चार ब्लॉक्स, है ना, एक दो तीन चार, because the two main roads were intersecting each other at the centre of the town. और इन ब्लॉक्स के अंदर you will find what, you will find lanes by lanes. तो ये जो पिक्चर, ये जो इमेज बन के आ रही है वो कैसी है, ग्रिड पैटर्न है, ऐसी होती है ग्रिड। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि यह है ग्रिड बेस्ड टाउन प्लानिंग और चेस बोर्ड पैटर्न। ठीक है, इसमें और कुछ था नहीं था। Fifth point, drainage system. Drainage system क्या होता है, to drain out waste water. अपन घर में, किचन में, बाथरूम में पानी यूज करते हैं, यूज करने के बाद पानी कैसा हो जाता है, वेस्ट। तो घर में रखते थोड़ा ना उसको भर के बाल्टी में, नहीं नहीं पानी बैठो अभी हम तुमसे नहाएँगे, फिर से नहाएँगे। एक समय आएगा जब पानी कम हो जाएगा तो दोबारा उसी पानी से नहाना पड़ेगा। खैर, तो ध्यान रखना, वेस्ट वाटर को ड्रेन आउट करने के लिए, वेस्ट वाटर को ड्रेन आउट करने के लिए लोग क्या करते थे, ड्रेनेज सिस्टम को डेवलप किए हुए थे। अभी कैसा था, ध्यान रखना कि यहाँ पर आपको कवर्ड ड्रेन्स नजर आएँगे, यानी कि जो गटर की नालियाँ हैं वो कैसी हैं, कवर्ड हैं। Covered by what, bricks and stone slabs. ठीक है, पत्थर के स्लैब होंगे उससे हम ढक देंगे, और जो ईंटें हैं उनसे हम ढक देंगे। तो कवर्ड ड्रेन्स का इस्तेमाल किया जाता था। और ये जो ड्रेन होते थे they were located along the edges of roads. अगर आप थोड़ा पुराने शहर में जाएँगे तो गलियों के किनारे, मकानों के बीच, गली और मकान के बीच में पानी फ्लो करता रहता है, which is swimming pool for the pigs.
तो यहाँ पर वो कवर्ड होते थे। कवर्ड तो वैसे सिटी में भी आपको मिल जाएगा। तो रफली दिमाग में रखना कि इनके जो शहर, इनके जो ड्रेनेज सिस्टम थे वो कैसे थे, कवर्ड थे। अब इसमें एक चीज और ध्यान रखना कि इनका जो ड्रेनेज सिस्टम रहेगा, इसमें जो गटर की नाली रहेगी उसमें सोकेज पिट्स रहेंगे। क्या रहेंगे? ये किस लिए रहेंगे? सोक करने के लिए। जब आप इस टाइप के गड्ढे या ट्रेंचेस देते हैं उसमें क्या होता है, एक्सेसिव वाटर नीचे चला जाता है, या फिर अगर फ्लडिंग की सिचुएशन बनती है तो वो मैनेज हो जाता है। तो वो इतने प्रोग्रेसिव और एडवांस थे। और यहाँ पर कोई खास टेक्नोलॉजी यूज नहीं हो रही है, यहाँ पर सिर्फ कॉमन सेंस लग रहा है, ठीक है। और उसके अलावा ये भी ध्यान रखना कि यहाँ पर for cleaning purposes they were using what, manholes. भाई अगर चोक हो गया, गंदगी जमा होगी तो सफाई करनी पड़ेगी ना at regular interval of time, तो वो मैन होल्स रहते थे। तो क्या आप समझ में आ रहा है कि यहाँ पर ये वेस्ट वाटर को ड्रेन आउट करने के लिए क्या करते थे, कवर्ड ड्रेन्स बनाते थे which were situated along the edges of roads. इनमें सोकेज पिट्स होते थे, इनमें मैन होल्स होते थे। लेकिन ये ध्यान रखना कि हम इस इन साइट्स का बहुत ज़्यादा एक्सकेवेशन नहीं कर पाए हैं, तो हमें ये नहीं पता कि फाइनल क्या होता था, फाइनल ट्रीटमेंट क्या होता था इस वेस्ट वाटर का। वरना आज तो हमें मालूम है कि शहर से निकलने वाले नाले कहाँ जाते हैं, नदियों में, जिनको हम पूजते हैं, ठीक है। हम जिस नदी में पूजते हैं उसी, जिस नदी को पूजते हैं उसी नदी में हम अपना गटर डाल देते हैं। कितने बड़े वाले हैं, ठीक है। तो रफली दिमाग में रखना कि यहाँ पर जो ड्रेनेज सिस्टम है वो कैसा है, कवर्ड है, सोकेज पिट्स हैं, मैन होल्स हैं। तो बस एक बात और लिख देना, no knowledge of final discharge. Last में जो निकलता था वो कहाँ जाता था हमें नहीं पता, क्योंकि हम उसका बहुत ज़्यादा हॉरिजॉन्टल एक्सकेवेशन नहीं कर पाए। मुझसे पूछो, हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, यहीं तक पढ़ा था, इसके बाद क्या था मैं बताऊंगा उसके बाद, है ना। अब यहां पर हम बिल्डिंग्स की बात करते हैं। बिल्डिंग्स में क्या है, बिल्डिंग्स में दो चीजें, इनके घर कैसे होते थे और जो बिल्डिंग मटेरियल है वो कैसा होता था। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप बिल्डिंग मटेरियल की बात करेंगे तो ऑब्वियस ही बात है आज की डेट में आपके पास बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, बहुत अच्छा बिल्डिंग मटेरियल है, फिर भी आप अगर जाएं गांव में तो आपको कच्चे मकान मिल जाएंगे। कच्चे मकान, मिट्टी के मकान, ईंटे वीटे नहीं, मिट्टी के मकान मिल जाएँगे। यानी कि एक तरफ आज आप मार्स की तरफ जा रहे हो और आज भी बहुत सारे देशों में, इवन इंडिया के अंदर लोग मिट्टी के मकान बनाते हैं। तो हम मिट्टी के मकानों की चर्चा नहीं करेंगे ना, हम किसकी चर्चा करेंगे? मार्स मिशन की, मॉम की। तो ध्यान रखिएगा कि इनकी जो बेस्ट टेक्नोलॉजी है वो क्या है? बर्न्ट ब्रिक्स क्या होता है? वो लाल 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 ईंट जो आती है वो लाल लाल कैसे होती है? आग में पकाते हैं ना ईंट के भट्टे में, है ना। तो रफली दिमाग में रखना कि इनका जो बेस्ट मटेरियल है वो है बर्न्ट ब्रिक्स। ये नोट करना है यहां से, शायद आगे बढ़ना है ना, ये नया है ना, ठीक है। तो ध्यान रखना बिल्डिंग्स में इनका जो मटेरियल है वो क्या है? बर्न्ट ब्रिक्स है। और इसके अलावा इनकी जो ब्रिक्स हैं, अगर आप उनके शेप की बात करें तो वो है फोर टू वन के रेशो में। फोर टू वन, इसका क्या मतलब है? हाँ, वेरी गुड। इसका मतलब ये है कि ये ईंट जो है वो टेन सेंटीमीटर लेंथ में, फाइव सेंटीमीटर विड्थ में और टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट में हो सकती है। और साथ में ये ten, sorry, twenty, ten and five भी हो सकती है। यानी कि हम लोग साइज की बात नहीं कर रहे, हम शेप की बात कर रहे हैं। समझ पा रहे हैं ना? हम साइज की बात नहीं कर रहे, वो बड़ा छोटा हो सकता है लेकिन उसका आकार वही रहेगा, है ना, फोर टू वन के रेशो में रहेगा। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हम बात करेंगे इसकी एक पड़ोसी सिविलाइजेशन की जिसका नाम है मेसोपोटामिया, तो वहां पर जब हम ब्रिक्स की बात करेंगे तो मेसोपोटामिया में जो ब्रिक्स होगी उसकी दो फीचर्स रहेंगे, एक वो अनबर्न्ट रहेगी और दूसरा उसका रेशो रहेगा three to one. So this is the distinguishing feature for IVC in terms of bricks. तो आप देखो मेसोपोटामिया में उनके पास बहुत कुछ है, लेकिन ईंटें कैसी हैं? कच्ची। उनके पास लकड़ी नहीं है ऑब्वियसली। वेस्ट एशिया में फॉरेस्ट कम है ना, तो अगर जो लिमिटेड फॉरेस्ट है उससे भी ईंट बना लोगे तो फिर ऑक्सीजन कहाँ से आएगी? खैर, तो रफली दिमाग में रखना कि इनकी जो ब्रिक्स हैं वो कैसी हैं, फर्स्ट बर्न्ट ब्रिक्स और बेक्ड ब्रिक्स, और दूसरा इनका शेप ये रहेगा। और ये वाला पॉइंट साथ में रखिएगा क्योंकि ये हमें कंपेयर करने में मदद करेगा। ठीक है, लिखा नहीं लिखा? नहीं लिखना, हाँ नहीं लिखा है तो भी बोलना है, लिख लिया, करना वही है जो हमें करना है। फिफ्थ में, अच्छा हाँ, बिल्डिंग्स की बात कर रहे थे।
बिल्डिंग्स में ध्यान रखना कि हमको इवन ट्रिपल स्टोरी, ज्यादा पी लग गए, ट्रिपल स्टोरी बिल्डिंग्स यहाँ पर नजर आती हैं। बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आपके पास सीमेंट नहीं है, आपके पास लाइमस्टोन नहीं है, आपके पास कोई सीमेंटिंग मटेरियल नहीं है, ईंट को ईंट से जोड़ने के लिए आपके पास कुछ नहीं है सिवाय मिट्टी के। गाँव में अगर जाएँगे तो गाँव में लोग ईंट को ईंट से जोड़ने के लिए मिट्टी का इस्तेमाल करते हैं, आज भी करते हैं, देखा है। तो वो उसी तरीके से तब भी काम करते थे और इसी तरीके से इन्होंने इवन तीन मंजिल तक बिल्डिंग खड़ी कर दी है। अचीवमेंट है, ठीक है। और दूसरी बात ये कि यहाँ पर आपको एक चीज नजर आएगी, वो क्या, फ़र्स्ट फ्लोर पर बाथरूम नजर आएगा। फ़र्स्ट फ्लोर पर बाथरूम होना अचीवमेंट है क्या? नहीं है? आपके तो मेरे यहाँ तो है, इसमें क्या अचीवमेंट है? उस टाइम पर अचीवमेंट है। क्यों? क्योंकि फ़र्स्ट फ्लोर पर जब कोई व्यक्ति नहाने के लिए जाएगा तो वो पानी छत से टपकेगा, फिर अमिताभ बच्चन वहाँ कहाँ से आएँगे डॉक्टर फिक्सिट के साथ में, ठीक है। तो ध्यान रखना कि यहाँ पर these people were using bitumen as water proofing material. Doctor Fixit नहीं था, लेकिन बिटुमिन यूज करते थे जिससे कि फ़र्स्ट फ्लोर से पानी ड्राइंग रूम में ना टपके, वरना चाय में टप, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये अचीवमेंट माना जाएगा। तीसरी बात, इनके जो गेट्स होते थे they never opened on major roads. जैसे आपने देखा होगा कि आज की डेट में बहुत सी कॉलोनीज के आसपास फोर लेन हाईवे निकला है पास से, और वहाँ पर हैवी व्हीकल्स चलते हैं। और कमाल की बात यह है कि उन लोगों ने उस मकान और रोड के बीच में स्पेस नहीं छोड़ा है, उनका मेन गेट जो सीधा वहीं खुलता है। तो जब भी वो अपनी बाइक या मर्सिडीज लेके निकलते हैं, वो चांसेस बना के रखते हैं कि कोई बड़ा हैवी ट्रक उनकी मर्सिडीज का पापड़ बना दे। यहाँ ऐसा नहीं था, जबकि इनके पास तो मर्सिडीज भी नहीं थी और हैवी ट्रक भी नहीं था, है ना, उनके पास बैलगाड़ी थी। तो बैलगाड़ी के ज़माने में इन्होंने इंश्योर किया कि किसी भी मकान का दरवाजा मेन रोड पे ना खुले, वरना आप तो सर्दियों में कुर्सी डाल के बैठ जाओगे, आधी क्या कहते हैं कि सड़क घेर लोगे, और आप तो पार्क ही कर दोगे रोड पे। आज भी तो अपन कर देते हैं और पीछे लिख देते हैं गुर्जर बॉयज या ब्राह्मण बॉयज या फिर सिंपल बॉयज लिव यंग। <laughs> तो रफली दिमाग में रखना कि ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है, या फिर यहाँ पर जो सिविक लाइफ है शहरों की ये बहुत ज्यादा डेवलप थी।
आप में सिविक सेंस है, आप अपनी बैलगाड़ी को सड़क पे पार्क नहीं कर रहे। आज नहीं मानते अपन, भाई तो तेरा यहाँ से निकलेगा, ऐसा है आज अपन कितने खतरनाक हो गए। दूसरी बात, इनकी जो खिड़कियाँ होती थी या जिनको रोशनदान, अच्छा खिड़की रोशनदान में अंतर मालूम है? गुड, वेरी गुड। और कोई डिफरेंस? रूफ के पास जो होता है रोशनदान है, दरवाजे के लेवल पर जो है वो खिड़की है। तो रफली दिमाग में रखना, नॉर्मली यहाँ पर खिड़कियाँ होती ही नहीं थी। दूसरी बात, रोशनदान जो होते थे वो होते थे, कभी-कभी होते थे, लेकिन वो कभी भी मेन रोड्स पर नहीं खुलते थे। कहाँ खुलेंगे? बाजू वाली गली में। पर आप क्या करोगे, घर का कचरा ऐसे फेंक दोगे या फिर कोई चोर घुस जाएगा आपकी घर के अंदर। सिविक लाइफ, किसकी बात हो रही है? सिविक लाइफ। कभी राजा चिंता करता है सिविक लाइफ की? टैक्स दे दो और भाड़ में जाओ और रिवोल्ट मत करना बस। एक राजा को, एक रूलर को क्या चाहिए? चुपचाप टैक्स देने वाली प्रजा और रिवोल्ट ना करने वाली प्रजा, बाकी तुम मर रहे हो, जी रहे हो, हमें कुछ नहीं करना तुमसे। इसलिए हम क्या बोलते हैं कि यहाँ पर मोनार्की नहीं थी, यहाँ पर रूलर्स किंग्स नहीं होते थे, it was mercantile class which was ruling the cities और द सिविलाइजेशन। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये गेट्स हो गया, इवन यू कैन से जो रोशनदान है या फिर जिसको स्काईलाइट भी कह सकते हैं, दे ऑल्सो ओपन इन गलीज। ठीक है भाई, कुछ हो गया? ठीक है, सब ठीक है, नोट किया? ऐसी नोट करना। बिल्डिंग्स, बिल्डिंग्स के बाद में हम बात करेंगे इनकी स्क्रिप्ट की। अच्छा, जो लोग नए आए हैं उनसे सवाल पूछ लेता हूं, आप लोगों को तो वैसे ह्यूमिलेट में कर ही चुका हूं कि आप जिस स्क्रिप्ट में लिख रहे हो उसका नाम क्या है। Tell me the name of the script in which you are writing. English script है, लैंग्वेज में आप लिख नहीं सकते। हिंदी में लिख सकते हो आप? हिंदी में लिख के बताओ, हिंदी में लिख सकते हो क्या? हिंदी में, इंग्लिश में लिखा नहीं जा सकता। क्यों? लैंग्वेज बोली जाती है, लिखी नहीं जाती। स्क्रिप्ट लिखी जाती है, बोली नहीं जाती। बताओ, इंग्लिश मीडियम सिंस, सिंस 19 नहीं 2005 4 जब से भी बचपन से इंग्लिश मीडियम हो ना, लेकिन स्क्रिप्ट नहीं पता ना, ये बात। रोमन है, रोमन, रोमन, रोमन है, रोमन है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये आप इसको लिख लेना। हम बात करेंगे स्क्रिप्ट की। स्क्रिप्ट का मतलब होता है वो symbols which are arranged logically, logically and which are used to, uh, write language. तो इनकी जो स्क्रिप्ट है वो कैसी है, उसका नाम है पिक्टोग्राफिक। मुझे ये बताओ कि इसका क्या मतलब होता है, ए का क्या दो एक, ठीक है। तो फिर बी का बताओ, यानी कि जो लेटर्स हम यूज करते हैं उनका कोई मतलब नहीं होता ना अपने आप में सिंगुलरली, ठीक है। तो ध्यान रखना उस स्क्रिप्ट को हम पिक्टोग्राफिक कहते हैं जहाँ पर किसी सिंबल का मतलब या तो कोई इमोशन होता है या कोई स्टेटमेंट होता है। यानी कि मम्मी ने सिर्फ पेपर पे लिख दिया है ये, इसका मतलब होता है घर नहीं आया तो पिटेगा। पिक्टोग्राफिक, पिक्टोग्राफिक का मतलब, अच्छा आप नहीं पिटोगे ऐसे कह रहे हो। <laughs> पिक्टोग्राफिक हम समझते हैं इमोजी, इमोजी, इमोजी में कुछ लिख के भेजते हो क्या? बस एक सिंबल भेज देते हो और सामने, सामने वाला समझ जाता है कि सामने वाले को क्या चाहिए, है ना। अगर लाल लाल सा हो, गुस्से वाला हो तो फोन रख दो भैया, बस ठीक है, चैटिंग हो गई अपनी, खत्म हो गई, अब सो जाओ, ठीक है। तो इमोजीज जो होते हैं ना वो पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट का एक एग्जाम्पल होते हैं। दूसरी इसकी जो फीचर है वो ये है कि इसको हमने बॉस्ट्रोफीडन कहा है। क्या कहा है? बॉस्ट्रोफीडन। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि उस स्क्रिप्ट को बॉस्ट्रोफीडन कहा जाएगा which changes its direction of writing in every alternating line. ठीक है, जैसे इस पेज पर आप लिख रहे हो तो फर्स्ट सेंटेंस आपका इस डायरेक्शन में जाएगा, दूसरा आपका इस डायरेक्शन में जाएगा, तीसरा आपका इस डायरेक्शन में जाएगा, चौथा आपका इस डायरेक्शन में जाएगा, पांचवा इस डायरेक्शन में जाएगा। That is boustrophedon. English कैसे लिखते हैं, हिंदी कैसे लिखते हैं? लेफ्ट टू राइट। इंटरव्यू में पूछे ना कैसे लिखते हैं, तो आप ऐसे मत करना। इंटरव्यू में पूछा कैसे लिखते हैं अपन, ठीक है, संभाल लेना। <laughs> ध्यान रखना कि यहाँ पर जो डायरेक्शन ऑफ राइटिंग है, जो डायरेक्शन ऑफ राइटिंग है, that changes in every alternating line और स्टेटमेंट, उसको बॉस्ट्रोफिडन कहते हैं। और सबसे, सबसे इंटरेस्टिंग जो इसका फीचर है वो ये है कि ये अभी तक कैसी है, अनडेसिफर्ड है। आप नहीं लिख रही, छुपा के लिख रही हो, लिख लिया और बंद कर दी कॉपी, ठीक है। या तो मुझे नहीं पता कि कोरोना वापस आ रहा है या आपको पता है अकेले को कुछ बता। अच्छा कोल्ड है, ठीक है, अच्छी बात है, किसी और को नहीं देते। अनडेसिफर्ड मतलब खुद लिखे खुदा बांचे, आप लिखें और फिर भगवान ही जाने। तो हम इसको पढ़ नहीं पाए हैं, ध्यान रखिएगा। This script is still what, still undeciphered. इसको कोई हिस्टोरियन अभी तक समझ नहीं पाया कि इसमें क्या लिखा है। तो इस वजह से कभी-कभी डिबेट जब होती है तो वो कहते हैं कि बेटा जब तुम पढ़ ही नहीं पाए, then how do you know it is boustrophedon, कि it is changing its direction. ये भी सही बात है, लेकिन लोग बुक्स में लिख देते हैं तो अपने को पढ़ाना पड़ता है, उनसे बहस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे इस सवाल का जवाब नहीं मिला तो आपको भी नहीं मिलेगा। स्क्रिप्ट कैसी है? पिक्टोग्राफिक, बॉस्ट्रोफिडन, अनडेसिफर्ड। तो दो मार्क्स में MPPSC में पूछेगा तो आपको तीन बातें लिखनी पड़ेगी। दो मार्क्स में तीन बातें। हो, आपको बताया नहीं किसी ने? दो मार्क्स में टेन वर्ड्स लिखना है आपको। UPSC में तो स्पेस देते हैं, स्पेस देते हैं मतलब इसका क्या कि अगर आपने गिवन स्पेस में आंसर लिखा और आधे रास्ते में समझ में आया कि कहानी तो दिल्ली की जगह आगरा जा, सॉरी बॉम्बे जा रही है, आप काट नहीं सकते। जैसे एक मूवी थी ना ट्वेल्थ फेल, उसमें उसका ऐसे में पता नहीं किस टूरिज्म को उसने टेररिस्ट पढ़ लिया था, तो ये हो जाता है, ठीक है। तो रफली दिमाग में रखना, इनकी स्क्रिप्ट कैसी थी? पिक्टोग्राफिक है, बॉस्ट्रोफिडन है, अनडेसिफर्ड है। इसके बाद में हम लोग इस सिविलाइजेशन के रिलीजियस फीचर्स की बात करेंगे। देखो अभी तक मैंने आपको फैक्ट्स की बात नहीं की है, अभी तक मैंने इस, अ, टॉपिक से एसोसिएटेड फैक्ट्स को बताया ही नहीं है, क्योंकि मुझे फैक्ट्स पसंद ही नहीं है। जैसे कोई आपका रिश्तेदार पूछ लेता है, अच्छा बेटा तैयारी कर रहे हो, अच्छा बताओ वो लोटा कहाँ मिला था, आपको हमें नहीं पता, फिर आपको जलील करेगा आपके माँ बाप के सामने।
कि भाई साहब रहने दो, इस पर खर्चा मत करो, ये हारा हुआ घोड़ा है। तो ध्यान रखना, तो ऐसे डरना वरना नहीं है फैक्ट से। आप कहना कि हमारे मास्टर साहब कहते हैं कि फैक्ट्स पे ध्यान ही नहीं देना है, बस, तो तुम्हारा मास्टर भी गधा है फिर, ऐसा हो जाएगा। <laughs> खैर, तो यहाँ ध्यान रखना, रिलीजियस फीचर्स में फर्स्ट पॉइंट आएगा नेचर ऑफ रिलीजन। अच्छा, आपने इनका अर्बन सिविलाइजेशन पढ़ लिया, तो अर्बन सिविलाइ-, अर-, सॉरी, अर्बन फीचर्स को पढ़ लिया, तो अर्बन फीचर्स को देखकर आपको समझ में आ रहा है क्या वो कुछ कुछ हम जैसे ही थे, बहुत कुछ हम जैसे ही थे क्या? तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, compare IVC with modern, modern civilization, ऐसे पूछेगा और ऐसे जवाब देना पड़ेगा कि क्या क्या कॉमन फीचर्स हैं तब में और आज में। ठीक है, हमसे ज्यादा कह सकते हैं, लेकिन उनके पास पॉपुलेशन कम थी। आज की डेट में इंडिया के साथ सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो पता है क्या है? पॉपुलेशन है। हम मूर्ख नहीं हैं, हमको मालूम है कि धर्म के नाम पे वोट नहीं देना है, जनसंख्या ज़्यादा है हमारी, तो बिना मार काट की जनसंख्या कम होगी नहीं। तो कोरोना आया था, वो मार नहीं पाया था, तो अब क्या हम कुछ कलेश मचा के पॉपुलेशन को आधा करना, आधा करने की सोच रहे हैं। खैर वापस आ जाओ। फर्स्ट इज नेचर वर्शिपर। अच्छा, वो कल वेरीफाई कर दिया था, जो राम, लॉर्ड राम का पीरियड है वो त्रेता युगी है, ठीक है। कल थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी, परसों मैंने बताया, बताया था, ठीक है। तो इसमें ध्यान रखना ये नेचर वर्शिपर है, इसका क्या मतलब है? किसकी? हाँ, आप भी हैं क्या नेचर वर्शिपर? मतलब हिंदू भी हैं नेचर वर्शिपर है क्या? कैसे? किसको? रिवर्स को, चंदा मामा को, सूरज चाचू को, ठीक है। तो ध्यान रखना कि यहाँ पर भी these people were worshipping sun, fire, forest और ट्रीज, वाटर। तो इस हिसाब से these people were nature worshipper. तो ये एक सिमिलैरिटी हो गई। तो हम आर्ग्यू कर सकते हैं क्या कि these people are our ancestors, हमारे पूर्वज ही हैं कहीं ना कहीं। दूसरी बात, डोमिनेंस ऑफ मेट्रिया, मेट्रियार्कल, मेट्रियार्की नहीं, ठीक है, मैटरनल एलिमेंट। अभी जो आपका हिंदू धर्म है इसमें मेल गॉड सुपीरियर है या फीमेल गॉड? साबित करो।
मैंने कहानी सुनी थी कि काली माता ने शिव जी के चेस्ट पे पैर रख दिया था और फिर सॉरी सॉरी कह रही थी, सॉरी सॉरी सॉरी, और वे कह रहे थे कि कोई बात नहीं। मतलब शिव भी डरते थे आपकी काली से, पत्नी परमेश्वर नहीं। हिंदू धर्म कैसा है, मैट्रियार्कल है या पैट्रियार्कल है? हिंदू धर्म, धर्म की बात हो रही है अभी का, पैट्रियार्कल है। आप बताओ, साबित करो। धर्म की बात हो रही है, समाज में नहीं जाना, सोसाइटी की बात नहीं हो रही है। आप साबित करो। आपको नहीं पता, हिंदू हो? मैं रिलीजन की बात कर रहा हूं, सुनो ध्यान से। Religion is reflection of society, society is not reflection of religion. समाज जैसा होता है वैसा धर्म होता है, धर्म जैसा होता है वैसा समाज नहीं होता है। समाज धर्म को बनाता है। हिस्ट्री में ऐसे हम लोग बोलते हैं, बाहर जाके बहस नहीं करना, कोई नहीं मान रहा, आओ भैया नहीं मान रहा, वरना वो ईंट उठा लेगा आधी, बहस नहीं करना। <laughs> लेकिन जब भी एजुकेटेड लोग बहस करेंगे तो वहां पर हम क्या बोलेंगे कि जैसा समाज होता है वैसा ही धर्म होता है। अब आपका जो धर्म है, आपका जो हिंदू रिलीजन है वो कैसा है? पैट्रियार्कल है। साबित ऐसे करेंगे कि हिंदू रिलीजन में जो सुप्रीम डीटी है वो है Brahma Vishnu Mahesh. Brahma ji is creator, Vishnu ji is nourisher, पालते हैं, पालक हैं वो। शिव जी, विष्णु जी जब फेल हो जाते हैं, हम पे नहीं चल रहा महाराज, तो वो आते हैं हटाओ, तांडव करके निपटा देते हैं हम। तो ध्यान रखना, नेचर में तीन फोर्सेस हैं, क्रिएटर, नरिशर एंड डिस्ट्रॉयर, और वो फीमेल नहीं है। That's why Hindu religion is patriarchal. लेकिन हमें यह कैसे पता कि ये मैट्रियार्कल है? ध्यान रखना, हमें इनकी आइडियोलॉजी के बारे में कोई नॉलेज नहीं है, क्योंकि हम इनकी स्क्रिप्ट को नहीं पढ़ पाए। तो हमें कैसे पता कि इनका रिलीजन मैट्रियार्कल है? हम्म, हाँ, शिव की पूजा करते थे तो हाँ, हम भी तो कह रहे हैं कि आज भी हम शक्ति की पूजा करते हैं, लेकिन फिर भी डोमिनेंट कौन है? शिव। शक्ति है, डोमिनेंट कौन है? तो वो पैट्रियार्कल हो गया। हाँ, तो पैट्रियार्कल है। इसमें कैसे बताओगे? क्योंकि हाँ हाँ हाँ, लेकिन साथ में मदर गॉडेस की इमेजेस भी मिली हैं, उन्हें आपने भूल भुला दिया। हाँ हाँ जी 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 हम्म
ज्ञान शक्ति और दूसरी है द्रव्य शक्ति, लक्ष्मी, जिसके द्वारा पूरी चल रही है, फलदायक है इसमें। और तीसरी है क्रिया शक्ति। क्रिया शक्ति से पूरी धरती का संचालन ही रहना हुआ। यानी हम बॉर्डर पर जहाँ भी क्रियाशील है, ये क्रिया संचालन कर रही है।
ठीक है। हाँ,
भगवान द्वारा।
संचालन कर रही हैं, लेकिन उन पर नियंत्रण किसका है? पुरुष है वो। <laughs> नहीं एक्चुअली नहीं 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 एक्चुअली क्या ये हमारा इतिहास में व्याख्या इस तरीके से ही है थोड़ी सी, इसलिए थोड़ा सा इसमें हम ज़्यादा उसमें जा नहीं सकते, धर्म के नज़रिए से हम नहीं देख पाएँगे क्योंकि धर्म की अलग अलग व्याख्याएँ हैं, है ना। लेकिन फिर भी संसार का निर्माण तो तीनों ने ही किया है। संचालन के लिए शक्तियाँ अलग अलग इन्होंने बांट दी हैं, जैसे नवरात्रि में नौ शक्तियों की पूजा करते हैं, वो अलग चीज है, लेकिन ब्रह्मा विष्णु महेश के ऊपर तो कोई नहीं। नहीं नहीं, हमने शक-, हमने शक्तियों के अस्तित्व को नहीं नकारा, हमने क्या कहा कि सबसे ऊपर कौन है, ये कह रहे थे। नहीं नहीं, पुरुष भगवान नहीं, ये विषय की बात हो रही है, बाकी ईश्वर जो है सो है, सिर्फ इस विषय की बात हो रही है। ठीक है, तो रफली वापस आइएगा कि यहाँ पर हम कैसे डिसाइड करेंगे कि यहाँ पर कौन है। हमने स्क्रिप्ट नहीं देखी उनकी, कैसे बताएँगे? ये ऐसे बताएँगे कि जैसे मान लो कि आपके हम कमरे में जाएँ और आपकी डायरी हमको नहीं मिली है जिसमें आपका किसी के प्रति क्रश है या आपका किसी से लगाव है, तो हम क्या करेंगे कि आपके कमरे में सबसे ज्यादा जिसकी फोटो है, रोनाल्डो की है, कैटरीना कैफ की है, मेसी की है, किसी के भी हमको सिंबल्स, ऑटोग्राफ्स, बैट, फुटबॉल, जिसका ज्यादा मिलेगा हम मानेंगे this is your top most priority. तुमने आईवीसी में जितनी भी साइट्स पर एक्सकेवेशन किया तो हमको मैक्सिमम नंबर, सर्वाधिक संख्या में जो इमेजेस मिली वो किसकी मिली? मदर गॉडेस, हेंस प्रूव्ड। ठीक है, हमने इसको मैट्रियार्कल क्यों बोला?
लार्जेस्ट नंबर ऑफ, uh, इमेजेस वो किसकी हैं? मदर गॉडेस की। इसीलिए यहाँ पर जो सुप्रीम डीटी है वो कौन है? Mother goddess. और मदर गॉडेस की पूजा हम क्यों करते हैं? Because of her productive power. ठीक है, तो रफली दिमाग में रखना कि यहाँ पर जो प्रोडक्टिव पावर है इनके पास में, उसकी वजह से ये पूजा की जाती होगी। ये हमारा इंटरप्रिटेशन है, लिखा हुआ तो मिला नहीं ना हमें। तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर नेचर ऑफ रिलीजन में क्या है, फर्स्ट है नेचर वर्शिपर है, दूसरा डोमिनेंट एलिमेंट किसका है, मैट्रियार्कल, मैट्रियार्कल। और तीसरा पॉइंट इसमें आएगा ये कि इट इज पॉलीथीस्टिक। पॉलीथीस्टिक मतलब number of gods are many. यहाँ पर बहुत सारे गॉड्स की पूजा की जाती थी। हिंदुइज्म में गॉड्स ज्यादा एक है कि बहुत सारे हैं? इस्लाम में, क्रिश्चियनिटी में, बुद्धिज्म में, सिखिज्म में। एक्चुअली सिखिज्म में थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी है। कैसे कि उन्होंने अपने सभी गुरुओं को भगवान का दर्जा दिया है, तो जैसे वो भगवान को पूछते हैं वैसे गुरुओं को पूछते हैं। तो वहाँ थोड़ा सा जैन धर्म में तो 24 तीर्थंकर हैं। हाँ, तो समझ गए मोनोथीज्म एंड पॉलीथीज्म में डिफरेंस। तो इसमें नेचर ऑफ रिलीजन में तीसरा जो पॉइंट आएगा वो ये कि द रिलीजन वाज पॉलीथीस्टिक, मतलब क्या, देयर वर मल्टीपल गॉड्स। दो तीन के नाम लिख देंगे हम लोग। मदर गॉडेस जो सुप्रीम डीटी हैं, प्रोटो शिवा। देखो प्रोटो शिवा को हमने प्रोटो शिवा, प्रोटो का मतलब समझते हैं शुरुआत का, शुरू-, पुराना तो आप आदि शिव कहोगे फिर, लेकिन शुरुआत का मतलब ये होता है कि जिस तरीके से शिव की हम, शिव को हम आज देखते हैं ना, उस फॉर्म में ये पहले नहीं थे। एक्चुअली हिस्ट्री ये मानती है कि जितने भी देवी देवता हैं उनका डेवलपमेंट हुआ है, हिस्ट्री ये मानती है, लेकिन पुराणों में ऐसा नहीं चलता। हिस्ट्री ये मानती है कि आज से हजार साल पहले, दो हजार साल पहले जिस रूप में विष्णु की पूजा होती थी, शिव की पूजा होती थी, आज वैसे नहीं होती, उसका वर्जन चेंज हो गया है। हिस्ट्री ये मानती है। ठीक है, मतलब एक समय था जब आपके जो वो थे, कौन, शिव थे, वो जानवरों के, अ, देवता माने गए, पशुपति उनको माना गया।
बाद में आगे चलकर जब गुप्ता पीरियड में concept of origin of world आया, तब जाके इनको क्या कहते हैं, त्रिदेव का त्रिदेव का जब कॉन्सेप्ट आया, तब ब्रह्मा विष्णु महेश आया। तो हिस्ट्री ऋग्वेद में जैसे भगवान को बताया है ना, वैसे पुराणों में नहीं बताया। पुराणों में जो भगवान है वो ऋग्वेदिक भगवान से बिल्कुल अलग है, अलग हैं। ऋग्वेद जब लिखा गया तब पुराण थे ही नहीं वेदों का। मानते कहाँ हैं हम? हम जानते कुछ और है, मानते कुछ और है, करते कुछ और है, ऐसा कुछ चलता है। ये कॉम्प्लेक्सिटी है, ठीक है। तो रफली दिमाग में रखना कि ये इनका रिलीजन कैसा है, पॉलीथिस्टिक है, नेचर वर्शिपर है और मैट्रियार्कल है, ठीक है। अब हम यहाँ बात करेंगे इंपॉर्टेंट डीटीज की, ये किस किस की पूजा करते थे। अच्छा ये बात बता दो मुझे कि कुछ कुछ आपको समझ में आ रहा होगा कि वैदिक सॉरी आईवीसी में जो रिलीजन है वो आज के जैसा ही है, सिर्फ एक पॉइंट छोड़कर, मैट्रियार्कल वाला है ना। वहां पर भी बहुत सारे गॉड्स थे और वो बहुत सारे गॉड्स आज भी हैं, वो भी नेचर की पूजा करते थे, हम भी नेचर की पूजा करते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। तो फर्स्ट जो गॉड है वो कौन है? Mother goddess. इसमें सिर्फ ये ध्यान रखना कि she is the supreme deity, ठीक है। जो हमने वहां लिखा था वही वाली बात रिपीट हो जाएगी। सुप्रीम डीटी कहने का पर्पस, सॉरी बेसिस क्या है? मैक्सिमम नंबर ऑफ, ठीक है। तो रफली दिमाग में रखना कि हमको यहां पर मैक्सिमम नंबर ऑफ इमेजेस मिले हैं, इसलिए हमने इनको बोला है कि she was the supreme deity. और ये ध्यान रखना, हमने अभी एक बात बोली थी, धर्म वैसा ही होता है जैसा समाज होता है। धर्म इज आईना ऑफ समाज, ठीक है। समझ पा रहे हैं क्या? देखो मॉडर्न हिस्ट्री में एक पॉइंट आएगा जहां पर हम बात करेंगे सोशो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट की। अच्छा छोड़ो, वहां भी क्यों जाना है, जैसे आप घर पे जाना, अभी तो आप बच्चे हो, छोटे हो, इसलिए इसको इस, इसको एक हाइपोथेसिस की तरह देखना कि कल को आपका मन हो लव मैरिज करने का, और वहां पर वो लव मैरिज हो रही है इंटरकास्ट। जब आप घर पे जाके अप्रूवल मांगोगे ना, तो वो क्या बोलेंगे कि आप कास्ट से बाहर शादी नहीं कर सकते। आप पूछोगे क्यों नहीं कर सकते, कास्ट हमने तो बनाई है, हम तोड़ भी सकते हैं। तो आपके घर वाले क्या बोलेंगे, कास्ट धर्म ने बनाया है।
तो समाज का जो बेसिस है वो धर्म है, या धर्म के थ्रू वो अप्रूवल लेते हैं समाज को किसी तरीके से चलाने के लिए। यानी कि ये समाज में जैसे रहते हैं वैसे धर्म को मॉडिफाई करते हैं। इसीलिए जब भी समाज में या इस देश में सोशल रिफॉर्म मूवमेंट चला है, तब तब हमने समाज धर्म को भी रिफॉर्म किया है। एक जमाना था जब शूद्रों को संस्कृत नहीं पढ़ने देते थे, वेद नहीं पढ़ने देते थे, क्योंकि इम्प्योर मानते थे। तो जब तक धर्म के अंदर, धर्म में क्या होता है, आपके ही हिंदू धर्म में क्या है कि बहुत सारे लोग हैं जो मंत्र मार के क्या करते थे, किडनी से स्टोन निकाल देते हैं। होता है, लोग जाते हैं झरवाने के लिए जाते हैं, पीलिया जाते, तांत्रिक के पास जाते हैं। तो धर्म के अंदर ये कुरीतियाँ हैं। तो जब तक ये सुपरस्टिशंस आपके धर्म में रहेगा तब तक आपके समाज में भी गड़बड़ रहेगी। क्या आप भी ये समझ पा रहे हैं? धर्म के अंदर कॉम्प्लेक्सिटी होगी। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारे लोग मंदिर जाते हैं, दान करते हैं, लेकिन है वो भ्रष्ट नहीं। वो धर्म को मानते हैं, मंदिर जाते हैं, लेकिन उसके बाद भी they are not living a life of morality. Asaram Bapu के ऊपर जो केस चला, सुना है क्या? एक मूवी भी आई है, एक ही बंदा काफी है। तो वहाँ पर आप देखो कि ये लोग भगवान की बात करते हैं, सब कुछ काम करते हैं, लेकिन है क्रिमिनल। तो कहीं ना कहीं हमारा जो रिलीजन है वो मोरालिटी नहीं सिखा पा रहा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि धर्म को इन्होंने इस्तेमाल किया है समाज में अपने आप को बनाए रखने के लिए। जैसे बहुत सारे जो S C S T community के लोग होते हैं वो ये एक्यूजेशन लगाते हैं ब्राह्मणों के ऊपर कि आपने मैनिपुलेट किया, आपने धर्म के थ्रू जितने भी पोजीशंस आ रही थी उनको आपने मोनोपोली बना के रखा। ब्राह्मण जो पुजारी होता है मंदिर में वो कितना, कितने नंबर में शूद्र होते हैं? हार्डली कोई होता है। कितनी लड़कियाँ होती हैं जो पंडिताई कर सकती हैं? हार्डली कर सकती हैं। अब चीज़ें चेंज वैसे वैसे हो रही हैं। कहने का मतलब ये है कि समाज में अपनी प्रिविलेज पोजीशन को बनाए रखने के लिए समाज के कुछ लोगों ने धर्म को मॉडिफाई किया, मैनिपुलेट किया, ये एक्यूजेशन है। है कहीं कहीं सही वही नहीं है। राजा राममोहन राय, ठीक है, हाँ, तो समाज में जो लोग डोमिनेंट हैं उन्होंने अपनी पोजीशन को डोमिनेंट बनाए रखने के लिए रिलीजन में मॉडिफिकेशन कर दिए। समझ पा रहे हैं क्या? इसलिए हम आर्ग्यू कर रहे हैं कि धर्म is reflection of society. Society अगर अच्छी होगी धर्म भी अच्छा होगा। जैसे अपन राम को तो मानते हैं लेकिन राम की नहीं मानते हैं। राम कैसे थे? मर्यादा में रहते हो? मर्यादा में नहीं रहते अपन, लेकिन राम पसंद है। गाड़ी पे लिखा हुआ है राम, जय श्री राम। खैर वापस आ जाओ। तो रफली दिमाग में रखना, हाँ सनातनी वो अलग चीज है। <laughs> सुप्रीम डिटी कौन है? मदर गॉडेस है। और इसी कंटेक्स्ट में हमने ये कहा है कि जो सोसाइटी है वो भी कैसी है। अब सोसाइटी मैट्रियार्की, इसका क्या मतलब है? परिवार का मुखिया। जैसे अभी आज की डेट में शादियों का माहौल चल रहा है, तो आपके यहाँ शादी की चिट्ठी आती होगी तो उस पर नाम किसका लिखा रहता है? पापा का, मम्मी का? पेट्रियार्की। जिस दिन मम्मी का नाम लिखना शुरू हो जाएगा, मैट्रियार्की। समझ गए? मेल हेड है तो matriarchy, female head of the family है तो वो मैट्रियार्की। ठीक है, तो रफली दिमाग में रखना मदर गॉडेस। ठीक है, इसके बाद में जो नेक्स्ट है, समय कम मिलता है मुझे, इसके बाद में जो नेक्स्ट है वो है प्रोटो शिवा। प्रोटो शिवा में आपको बस सील बना के मैं दे रहा हूं। प्रोटो शिवा में इन्होंने क्या किया, एक डीटी को इस तरीके से बना दिया है और वो कुछ इस तरीके से यौगिक पोस्चर में बैठा है। कैसे बैठा है? यौगिक पोस्चर में बैठा है, योग मुद्रा में बैठा है और उसके आसपास चार जानवर हैं। कौन कौन? ब्रेट ली, सॉरी ब्रेट है। ब्रेट मतलब बफेलो, राइनोसेरोस, एलिफेंट, टाइगर। भैंस, भैंस है, बफेलो भैंस ही है ना, भैंस। फिर क्या है? गेंडा, राइनोसेरोस, हाथी और चीता, शेर, बाघ। टाइगर मतलब बाघ ना, ठीक है। तो यहां पर ये फोर एनिमल्स इनके साथ में दिखाए हैं। इसके अलावा इनके पैरों के पास में दो डियर भी हैं। समझ पा रहे हैं? तो टोटल नंबर ऑफ एनिमल्स कितने हो रहे हैं? सिक्स। टाइप्स कितने हो रहे हैं? फाइव। इसके अलावा ध्यान रखना कि इनके ऊपर, सर के ऊपर थ्री हॉर्न्ड क्राउन है।
ठीक है, वो जो इनका वो मुकुट है, क्राउन है, उसके ऊपर तीन तीर निकले हुए हैं या हॉर्न निकले हुए हैं। और यहाँ पर इनके पास कितने सर हैं? It is three headed deity, तीन सर हैं। इसलिए इसलिए हमने इसको किससे कंपेयर किया है? आज के शिव से। शिव भी ऐसे ही हैं, आदि योगी, जानवरों से घिरे रहते हैं, सिमिलरिटी है वहां पर। कुछ सिमिलरिटीज को हम स्किप कर देंगे, ध्यान नहीं देंगे, इसलिए हमने इनको क्या बोला है? प्रोटो का मतलब होता है फॉर्मेटिव फेज। हाँ, ये वाली बात मैं बोलते बोलते भूल गया कि हिस्ट्री ये मानती है कि जितने भी डीटीज होते हैं वो इवॉल्व हुए हैं, वो हमेशा से ऐसे नहीं थे, या फिर इंसान ने उनको हमेशा से इसी रूप में नहीं देखा। प्रोटो मतलब फॉर्मेटिव फेज में है वो डीटी, वो बन रहा है डीटी, आगे चलकर जिस रूप में वो आएगा वैसा तब नहीं था। प्रोटो मतलब शुरुआत वाला, फॉर्मेटिव फेज में है, ठीक है। तो ये दिमाग में रखना, ये आपके सेकंड नंबर के डीटी रहेंगे। यहाँ हम लोग रुकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। कुछ शक या सवाल पूछ लिया करो, नहीं पूछना कोई तो पूछ लो, क्लियर है? ठीक है भाई, नेक्स्ट वीक में टेस्ट रखेंगे एक, जिस टाइप से मैं पढ़ा रहा हूं उसी टाइप, और मैं मेंस टाइप में पढ़ा रहा हूं, राइट? फैक्ट्स नहीं दे रहा मैं आपको, ये हिस्ट्री है। अकबर कहाँ पैदा हुआ, कब मरा, पानीपत कब हुआ, ये हिस्ट्री नहीं है। पानीपत से क्या हुआ ये हिस्ट्री है, ठीक है।